हाय फ्रेंड्स, मैं आपका गार्डनर दोस्त बीना। आज मैं आपको इस गर्मी में GERBERA का क्या कर, क्या करना है इसको दिखाऊंगी। थोड़ा थोड़ा आप हर महीने में GERBERA प्लांट में केयर करेंगे तो ऐसे फूल खिलेगा। देखिए मेरा हर मैंने पूरा साल भर में पूरा फूल खिलता है मेरा। शुद्ध सिर्फ सर्दी के मौसम में ही फूल नहीं खिलता मेरा, सारा हर माने साल भर में ही फूल खिलता है। देखिए कितना सुंदर सुंदर कलर का फूल खिला हुआ है। मेरे पास थर्टीन वैरायटीज़ है GERBERA की। मैं थोड़ा थोड़ा करके हर महीने में खाद देती हूँ। मेरा सब मिट्टी में लगा हुआ है, गमले में मैं नहीं लगाई हूँ। मिट्टी में बहुत अच्छे से GERBERA प्लांट ग्रो करता है। देखिए पहले नीचे के थोड़ा सा सूखा हुआ लीफ है उसको मैं हटा लूँगी। नीचे के लीफ थोड़ा थोड़ा सूख जाता है, इतना गर्मी है इसलिए, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। इस गर्मी में बहुत से GERBERA का फूल काला पड़ जाता है, लेकिन मेरा देखिए एक भी फूल काला नहीं पड़ा, सब अच्छा अच्छा कलर का हुआ है। थोड़ा सा केयर करने से ही होगा ये सब। देखिए ये सब मैं हटा ली है सूखी हुई पत्ती। और मेरा मिट्टी पूरा थोड़ा सा भीगा हुआ है तो इसलिए तोड़ने में ज़्यादा कष्ट नहीं हो रहा है, आसानी से आ रहा है अब हाथ में, क्योंकि कल ही मैं मैंने पानी दी थी। गर्मी के टाइम में भी GERBERA का फूल बहुत अच्छे से खिलता है, सिर्फ सर्दी के मौसम में ही GERBERA नहीं खिलता है। अब मैं मिट्टी को क्या कर लूँगी, थोड़ा सा खुदाई कर लूँगी, फिर उसमें खाद दूँगी।
और सर्दी के मौसम में तो मेरा मैंने पूरा प्लांट में फूल खिला रहता है, एकदम भर भर के, और इतना बड़ा बड़ा होता होता है सर्दी के मौसम में। गर्मी में फूल का साइज़ थोड़ा सा छोटा हो जाता है, सर्दी का मौसम में बड़ा होता है। और ये देसी का, देसी वैरायटीज़ का है मेरे पास सब, क्योंकि ये धूप में भी चल जाता है। और जो शेड में रहता है वो हाई, हाइब्रिड है, वो मैंने नहीं ख़रीदा है, क्योंकि मेरे यहाँ पे बहुत धूप है, वो उसको बचाना बहुत मुश्किल होता है, इसलिए मैंने नहीं लाया है नर्सरी से। बहुत आसानी से मिट्टी भी खुदाई कर ली हूँ, कर क्योंकि मिट्टी पूरा गीला हुआ है अभी। अब इसको हाथ से राउंड राउंड कर दूँगी, वो क्योंकि वहाँ पे मैं खाद दूँगी तो वो ठीक से रहेगा पानी के साथ। अब गम, आपका गमला में है तो आप भी मिट्टी को खुदाई करके फिर खाद दीजिएगा। देखिए मैं क्या खाद देती हूँ। पहले काउडंग कंपोस्ट सूखा हुआ ले ली है थोड़ा सा। अब उसमें क्या क्या मिलाती हूँ, इसमें देखिए थोड़ा सा पोटास दूँगी मैं, थोड़ा सा डीएपी, डीएपी के कुछ दाने दूँगी। और थोड़ा सा बोन डस्ट। बस यही मिला के चार चीज़ों में मिला के थोड़ी थोड़ी करके दूँगी, ज़्यादा नहीं। अभी गर्मी है तो ज़्यादा देने से नुकसान हो जाएगा प्लांट्स को। देखिए कितने अमाउंट में मैं देती हूँ, देखिए थोड़ा थोड़ा करके, थोड़ा थोड़ा। और जब सर्दी का मौसम में आएगा तब मैं मूठ भर के देती हूँ, एक मूठ दो मूठ। अब इसमें पानी दे दे दूँगी। पानी तो देना ही पड़ेगा अभी, क्योंकि खाद दी है मैंने अभी। एक खाद देने से क्या होगा, फिर से बाढ़ निकल के आएगा बहुत सारा और फूल खिलता ही रहेगा आपका।
तो फ्रेंड्स, आप भी ऐसे करें, करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।